आज मैं आपने में लेकर आई हूँ वाटरमेलन जूस बनाने की बहुत ही जबरदस्त रेसिपी थोड़े यूनीक स्टाइल में इसे बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेशिंग टेस्टी और एकदम तरो ताजा कर देने वाला जूस बनेगा तो चलिए इसे बनाना श निकालने की जूरुत नहीं है बस चाको की सहायता से इस तरी से सबसे पहले तो पतले पतले स्टिप्स काट लेंगे और फिर यह देखें यहां पर इस तरीके से चीरा लगा लेना है और फिर चाको की सहायता से इसे फिर देखिए बारी किस तरीके से चौप कर लूँगी त तो इसके घुद्दा के इसे असली है ने कम झाले कर कि दे다 यहां से यहां पर शुपे एक रोप यह चुक्ता स्वाण पर जिसी निए जब रेड पृड़ा है और फिर इसे फ्लेवर देनी के लिए यहां पर मैं डाल रही हूँ रोज सिरप तो इसे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा हमारे शर्बत में तो यहां पर देड कल्ची के बराबर मैंने रोज सिरप डाला हुआ है आप कलर से भी अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना आपको रोज सिरप यहां डालना है तो आप टेस्ट भी कर सकते हैं और अब इसे फ्लेवर देने के लिए मैं डाल रही हूँ देड नीबू का रस तो देड मीडियम साइस का नीबू लेना है और उसका जो रस है नहीं चोड़ कर यहां पर शर्बत में मैं डाल दूंगी तो यह है स्टाइल वाटरमेलन जूस बनाने की रेसिपी और बहुत ज़ादा आप देख सकते हैं महनत भी नहीं करनी पड़ी है जटपट यह शर्बत बनके तयार हो गया है यहां पर यह दिखे शर्बत हमारा तयार हो गया है यहां पर एक अडिशनल चीज डालूंगी और यह है चा बुर्दस्त फ्लेवर आता है और इसे और भी तरीके से बना सकते हैं मैंने इसकी और भी रेसिपी जाली हुई है जिसमें मैंने पूदीने का भी यूज किया हुआ है तो उससे भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है तो आप वह रेसिपी भी देख सकते हैं अब यहां प up के साथ थोड़े तर्बूज के गुद्ацион के साथ और हमारा तर्बूज का जो शर्वत है जो पीने के लिए अई आपको बहुत ही रिफरेश कर देगा गरमी के मौसम के लिए बहुत ही हेल्दी और रिफ्रेशिंग शर्बत है ये तो आप इसे जरूर ट्राय करें और कमेंट करें अपने एक्सपीरियंस के बारे में दोस्तों श्तिदारों के साथ भी इस रेसिपी को जरूर शेयर करें मिलते हैं अगले एपिसोड में इसी तरह से एक और नहीं टेस्टी रेसिपी के साथ थांक्स वर वाचिंग